बुसकार दोस्तों मीत सीरियल काने वाले एपिसोड में जहां आप लोग देख पाएंगे कि किस तरीका से मीत अलहावत जो की पूजा रखते हैं लेकिन दोस्तों पूजा में मीत हुड़ा कोई ने मैठन देते लेकिन दोस्तों कहानी में जैसा कि आप लोग तुछ देखने वाले हैं कि एक बार फिर से बच्चा सुरक्षित है और बच्चा एक मंदिर में हैं और मंदिर में भी किस तरीका से है वह आप लोगों समझी रहे हूंगे क्योंकि अभी तक आप लोगों ने देखा होगा कि मंदिर में जिस तरीका से बच्चा है वह पुजारी की साथ में और प्रोजारी उस बच्चे को बिल्कुल सुरक्षित रखेंगे लेकिन दोस्तों सभी लोगों को लग रहा है कि बच्चा खतम हो चुका है वहें पर ही मीत अलहावत भगवान से प्रे करते हुए नजर आएंगे कि भगवान जहां पर भी हमारा बच्चा हो वो सुरक्षित ह और वहें पर ही आप लोग देखी रहे होंगे कि मीत उड़ावी बच्चे की सहमती के लिए एक बार फिर से बोलते हुए नजर आने वाले हैं कि बच्चा जहां पर भी हो वो सुरक्षित हो आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि जल्दी ही कहानी में एक बार फिर से न लेगी क्योंकि बरफी देवी की बेटी को निकालने के लिए अब मीत उड़ा एक नई चाल चलेगी क्योंकि बरफी देवी को इस घर से निकालना बहुत जरूरी है नहीं तो वो पूरे परिवार को तोड़ने में कोई भी कमी नहीं राकने वाली क्योंकि वो परिवार दिखने को मिलेगा क्योंकि लोग जानते हैं कि मासूम हमेशा से ही अपनी चाल उसने अलग ही चली है लेकिन इस बार मासूम को सीधा सीधा उठाकर और मीत अलावत घर से बाहर फैकेंगे अपनी बहन को क्योंकि दोस्तों वार जो बुरा किया है मीत हुड़ा और मीत अलावत के बीच में वो कोई भूला नहीं है इस चीज को आप लोगों से हाथ जोड़कर अनुरोद करूँगा चैनल को सस्क्राइब करने के बाद में वीडियो को लाइक करें और कॉमेंट करके आप लोग मेरे को जरू बताई थैंक्यू झाल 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 झाल